हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी योट्यूब चैनल हाई टेक ज्यान में मैं हूँ आपका दोस्त हिमान शुहर बोला आज मैं आपके लेके आया हूँ कि टाटा की सभी गाड़ियों में वीडियो कैसे प्ले होती हैं आप मैंसे बहुत से लोगों का यह क्वेस्चन था क कि टाटा की सभी गाड़ियों में जिसमें भी हर्मन का इंफोटेन्मेंट सिस्टम आता है टच स्क्रीन के साथ उसमें क्या वीडियो चल सकती हैं तो उसका जवाब है भाईयो हाँ टाटा की सभी गाड़ियों में जिसमें भी टच स्क्रीन हर्मन का इंफोटेन्मेंट सिस् कि कैसे इसमें वीडियोज चल सकती हैं सबसे पहले हम गाड़ी का इगनेशन आन कर लेते हैं यह हमारा इन्फोटेन्मेंट सिस्टम आन हो गया है फिलाल मैं आपको इसमें पैंड्राइव के थूग आने चला के एक बार वीडियो चला के दिखाऊंगा यह हमने इसमें पैंड्राइव लगा दिया है यह पैंड्राइव अभी रीड करने लग गया है इसको सिंप्ली हमने इसको जाना है यूएसबी में यूएसबी में जो भी गाने हैं वो प्ले होने लग गया है एक बार आपको फिर से सुरू से दिखा देता हूँ कि यह होम बटन आगया है कि सबसे पहले हम गए यूएसबी में यह भी MP3 सॉंग दिखा रहा है जो इधर यह बना हुआ है आइकन इस पर आप क्लिक करेंगे आप जाएंगे सबसे नीचे वीडियो उस पर वीडियो में यह आगए सारे वीडियो जो भी इस फॉर्मेट में जो भी फॉर्मेट यह सपोर्ट कर रहा है नॉर्मल सारे ही करता है ज्यान रखेगा अच्छी वाल्टी 1080 वाली आपकी बिल्कुल हो तो उसमें थोड़ा अटक के चलेगा लेकिन 720 पिक्सल्स की जो भी होंगे वीडियो वह सारे इसमें इसली चल जाते हैं वीडियो में आप जाएंगे जो भी आपको गाना कोईसा भी आप क्लिक करें सारे गाने आपके चल ज जाएगा तो इस तरीके साथ प्रॉपर वीडियो चला सकते हैं आप ये हैं अगया है कि अगया देरेक्ट अब यूस्बी में जाकर पहले सॉंग चलेंगे त्री डॉट वीडियो में गए जो भी गाना आपको चाहिए लगाए डिरेक्ट प्ले हो जाएगा तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो कोई भी और जानकारी आप चाहते हों इस गाड़ी के रिगार्डिंग या कोई भी फीचर आप जानना चाहते हों तो आप कमेंट्स में जरूर लिखेगा मैं कोशिश करूँगा उस पर वीडियो बनाने की वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हो सके तो चैनल को शेयर कीजिए जैन